Welcome my YouTube channel. आप लोग देख रहे हो Master chef. अगर आप फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हो या मेरे सब्सक्राइबर हो तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। मैं वादा करता हूँ आप लोगों को आज बहुत मज़ा आने वाला और, और बहुत कुछ सीख के जाने वाले हो आप लोग। आज हम लोग बनाएंगे मखनी ग्रेवी और साथों साथ मैं सिखाऊंगा कि चिकन मक्खन वाला, वेज मक्खन वाला और पनीर मक्खन वाला कैसे बनाते हैं। और ये मखनी ग्रेवी है बहुत ही आसान तरीके से मैं सिखाऊंगा और बहुत ही आप आसानी से सीख पाओगे और घर पे बना पाओगे चिकन मक्खन वाला, पनीर मक्खन वाला। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो उसके लिए लिए मैंने दो किलो टमाटर, और टमाटर जो आपका लाल होना चाहिए, ना कि कच्चा येलो ग्रीन ये सब नहीं होना चाहिए, एकदम लाल होना चाहिए। उसके लिए लिए मैंने दो सौ ग्राम काजू। आप हम लोग टमाटर को काटेंगे। टमाटर का जो भारी हिस्सा होता है ना, जो उसको आँख बोलते हैं, जो भी बोलते हो, उसको आपने निकाल देना है और उसको फिर चार भाग में काट लेना है। आज दो किलो टमाटर है तो उसमें दो सौ ग्राम आपको काजू लगेगा और आपको करीबन सौ ग्राम उसमें प्याज लगेगा। सौ ग्राम से ज़्यादा नहीं लेना, कम ले सकते हो आप, एक प्याज डाल सकते हो, ठीक है। तो मैंने दो किलो टमाटर लिया और टमाटर एकदम लाल, ठीक है। ये करीबन सौ ग्राम प्याज है। आप चाहो तो इसमें एक प्याज भी यूज़ कर सकते हो। मैं इसमें दो प्याज कर रहा हूँ यूज़, एक मीडियम साइज़ का, एक छोटा साइज़ का। उससे तीन प्याज आप बिल्कुल भी नहीं यूज़ कर सकते इसमें, ठीक है। इस प्याज को आप दो से ज़्यादा नहीं यूज़ कर सकते, ठीक है। ये दो सौ ग्राम काजू है हमारे पास। तो चलो इसको मिलाते हैं। तो हमने सबको एक ही हांडी में डाल लिया, दो किलो टमाटर, सौ ग्राम प्याज और दो सौ ग्राम काजू। काजू टुकड़ा है। उसके बाद डालूंगा मैं एक चम्मच इसमें लहसुन। अगर आपके पास अक्खा है तो आप अक्खा यूज़ कर सकते हो, पिसा हुआ है तो पिसा हुआ यूज़ कर सकते हो, जैसा भी हो आपके पास लहसुन वैसा यूज़ कर सकते हो। उसके बाद दो किलो टमाटर है, करीबन हमने साढ़े चार से पाँच लीटर इसमें पानी डालना है। साढ़े चार से पाँच लीटर हमने इसमें पानी डालना है और उसको थोड़ा सा हल्का सा मिला देना है और इसको गैस को कर देना ऑन और इसको पका के आपने कर देना करीबन साढ़े तीन से चार लीटर तक। एक लीटर आपने पानी को कम कर देना है इसको पका के, और टमाटर आप आपका बॉईल हो जाना चाहिए। आपका टमाटर अच्छे से बॉईल हो गया, प्याज भी और काजू भी, ठीक है। अब क्या करेंगे हम लोग, इसको पेस्ट बनाएंगे इसको। तो मेरे पास इस तरीके का मशीन होता है, बड़ा मशीन होता है, क्योंकि रेस्टोरेंट में बहुत ज़्यादा हमको, ये मैं आपको सिखा रहा हूँ दो किलो, लेकिन हमको बहुत बहुत बनाना पड़ता है, चालीस किलो पचास किलो इस तरीके से। तो इसको आपने पीस लेना, आप चाहो तो इसमें मिक्सर में भी पीस सकते हो। और दूसरी चीज़ का ध्यान रखना, अपना पानी यूज़ बाहर का नहीं यूज़ करना, आपने फ्रेश पानी नहीं डालना। जिस पानी से आप टमाटर बॉईल करोगे उसी पानी में आपने इसको पीसना है, ठीक है। उसी ही पानी में आपने पीसना है। दो किलो टमाटर में दो सौ ग्राम से ज़्यादा काजू नहीं लेना और सौ ग्राम से ज़्यादा आपने प्याज नहीं लेना। कम ले सकते हो आप काजू, आप सौ ग्राम ले सकते हो या आप प्याज को पचास ग्राम ले सकते हो, कम ले सकते हो, ज़्यादा बिल्कुल नहीं लेना, यानी खाने का पूरा टेस्ट चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग पीस के आए, उसको पीसने के बाद हमने इसको गैस पे चढ़ाया एक हांडी में नॉर्मल, और उसके बाद मैंने इसमें कैप्सिकम डाल दिया एक मीडियम साइज़ के, जैसे कि इसका कलर है जो डाउन ना हो, कैप्सिकम का काम ही होता है। नमक डाला मैंने इसमें हाफ स्पून, हाफ स्पून डाला इसमें मैंने रेड चिल्ली पाउडर, और इसमें जाएगा तीन से चार चम्मच डालूँगा मैं इसमें शुगर। ये ब्राउन शुगर है, यहाँ पे ब्राउन शुगर मिलता है, वाइट शुगर नहीं मिलता। मैंने चार चम्मच डाला इसमें मैंने शुगर। अब मैं डालूँगा इसमें टमाटो केचप, करीबन ये सौ एम एल तक मैं इसमें टमाटो केचप डालूँगा। सौ एम एल से ऊपर नहीं जाना, आप नीचे पचास और सौ के बीच में रखना टमाटो केचप। अब आपने इसको मिला के छोड़ देना करीबन आपने दस मिनट तक इसको अच्छे से आपने पकने देना है। दस मिनट गैस को स्लो कर देना है, इसको ढक्कन लगा के दस मिनट तक आपने इसको पकाना है अच्छी तरीके से, ठीक है। थोड़ा सा ऑयल डाल देता हूँ मैं इसमें, ऑयल बहुत थोड़ा सा डालना, पचास एम एल तक। अब मैं इसको थोड़ा सा पकाऊंगा। आ, ये करीबन इसको पाँच मिनट हो गया, मैं दिखाता हूँ इस तरीके से उबल रहा है। और दस मिनट तक आपने इस तरीके से इसको पकाना। दस मिनट बाद आप देख सकते हो जो यह आधा पक चुका है, कि जिस जैसे कि आप पीसने के बाद ये पाँच लीटर था तो अभी ढाई लीटर हो चुका है। अब आपने क्या करना है, इसको छानना है। छानने का जो इसका प्रोसेसर है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने एकदम बारीक छन्नी लेना है, बहुत ही बारीक छन्नी लेना है, जिससे कि इसका जो कचरा है, टमाटर का जो ऊपर का छिलका है वो ना आ पाए आपके खाने में। अगर आपको लगता है कि आपके पास छन्नी नहीं है तो आप इसको डबल करके छान सकते हो। जैसे कि मेरे पास छन्नी है, मैं इसको दो तीन बार छनवाता हूँ इस छन्नी से। ये एकदम फाइन छन्नी होता है, इससे भी मैं दो बार छनवाता हूँ, जिससे कि हमारे जो मक्खन वाले का जो कॉन्सेप्ट है ना एकदम फाइन होना चाहिए, उसमें ना किसी तरीके का मुंह में नहीं लगना चाहिए। प्लीज़ एक बार ज़रूर बना के ट्राई करना आप घर पे, पनीर मक्खन वाला, वेज मक्खन वाला या चिकन मक्खन वाला, ठीक है। तो मैं इसको अच्छे तरीके से निकाल लूँगा और इसको ना पूरा छान लूँगा, क्योंकि मैंने मैंने इसको मशीन में करीबन चार बार इसको रिपीट करा के पिसाया है, तो इसमें जो है वो कम निकलेगा वेस्टेड, क्योंकि मैंने इसको चार बार इसको रिपीट करवाया, एक बार पिसवाया फिर से रिपीट रिपीट ऐसा करके चार बार मैंने इसको निकाला। तो अब क्या आपने कढ़ाई में लेना है, इसको कढ़ाई में लेना है, या अगर कढ़ाई नहीं है तो हांडी में भी ले सकते हो। तो मैंने इसको हांडी में सॉरी कढ़ाई में ले लिया और इसको देख सकते हो मेरा एक दो किलो टमाटर में कितना कम इसमें वो वेस्टेड निकला, क्योंकि मैंने इसको बहुत रिपीट करा के इसको पीसा है। और छान मैंने इसलिए ज़्यादा इसको रिपीट करा के पीसा है जिससे कि इसका जो मोटापना है वो बिल्कुल भी ना आए और ग्रेवी मेरा एकदम फाइन बने, ठीक है। आपने अब चेक कर लेना है नमक आपका कैसा है, मिर्चा कैसा है इसमें और शुगर कैसा है, क्योंकि हमने इसमें सारे मसाले यूज़ करे हैं। तो अब हमको नमक लगा थोड़ा सा कम, नमक ऐड करा। उसके बाद एक स्पून डाला मैंने शुगर, सॉरी दो स्पून डाला मैंने इसमें शुगर। अब जाएगा इसमें कस्तूरी मेथी, हाफ स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा रखना इसमें कस्तूरी मेथी, ठीक है।
और ये है दालचीनी पाउडर, हाफ स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा ये रखना है इसमें दाल चीनी पाउडर, दाल चीनी पाउडर, ठीक है। आपने दालचीनी पाउडर और कस्तूरी मेथी का जो क्वालिटी है वो सेम ही रखना। उसके बाद मैंने डाला इसमें शहद, आप इसमें शहद यूज़ कर सकते हो मीठेपन के लिए, ठीक है, क्योंकि आपका जो टमाटर है वो खट्टा है तो हमने इसमें शहद यूज़ करा। अगर शहद चाहो तो आप शहद यूज़ कर सकते हो, शुगर को आप निकाल ही सकते हो कॉन्सेप्ट से, मैंने इसीलिए शहद डाला है। अगर आपको चाहिए कि थोड़ा हल्दी बने, थोड़ा सा अच्छा बने, तो आप इसमें शहद यूज़ कर सकते हो, आ, या थोड़ा शहद या थोड़ा सा शुगर सेम यूज़ कर सकते हो। और थोड़ा सा मैंने शुगर दो बार दो तीन चम्मच स्टार्टिंग में डाला, दो तीन चम्मच अभी डाला, क्यों अभी बताता हूँ। उसके बाद डाला मैंने इसमें करीबन सौ ग्राम बटर, ठीक है, पचास पचास ग्राम करके दो बार डाला। सौ ग्राम तक आपने बटर डालना है दो किलो टमाटर में। अगर एक किलो है तो आपने रखना है पचास ग्राम, सौ ही एम एल आपने इसमें क्रीम डालनी है। मैंने इसमें, मैं आपको बता रहा था शुगर का, मैंने इसमें चार चम्मच स्टार्टिंग में डाला, दो चम्मच अभी डाला। क्यों? क्योंकि मेरा वाला जो शुगर है ना, ये ब्राउन शुगर है। इधर अफ्रीका में वाइट शुगर नहीं मिलता, ब्राउन शुगर जो है कम मीठा होता है वाइट शुगर से। तो वाइट शुगर जो है आपने तीन ही चम्मच डालोगे तो बहुत मीठा हो जाएगा आपका ग्रेवी, तो आपने दो ही चम्मच डालना है, ठीक है। और ये जो ब्राउन शुगर होता है ना, ये मीठा नहीं होता ज़्यादा, ये कम मीठा होता है वाइट शुगर से, इसका फिफ्टी परसेंट भी नहीं होता हमको लगता है, क्योंकि बहुत ही कम मीठा होता है शुगर, ब्राउन शुगर, ठीक है। तो हमारा ग्रेवी वो पक्के रेडी हो चुका है उधर, तो वो ग्रेवी उसके बाद आपने चिकन मक्खन वाला बनाना है उससे, ठीक है। तो आपने तंदूरी चिकन लेना है या आपने चिकन को फ्राई कर लेना है, मतलब कि चिकन पे मसाला मिला के जैसे कि तंदूरी चिकन बनाते हैं फ्राई पैन में, वैसे बना लेना। मैंने वीडियो बना रखा है आपने, ठीक, आपके लिए। तो आपने ग्रेवी को इसको निकाल लेना है, ग्रेवी हमारा कंप्लीट है वो एकदम कंप्लीट। ग्रेवी को निकालना है डायरेक्ट फ्राई पैन में अपने चिकन डालना है। अब चिकन आप आपको लगे कि हमने थोड़ा सा चिकन पकाना है तो आपने स्टॉक यूज़ करना है, स्टॉक चिकन का स्टॉक, ठीक है। और ग्रेवी में थोड़ा सा हमने चिकन को पकाना है करीबन दो मिनट तक। आपने फिर से टेस्ट करना है इसको कि सब कुछ बराबर है। तो हमको अब इसको थोड़ा सा खट्टा करना है, क्योंकि Butter Chicken थोड़ा सा खट्टा आना चाहिए, तो थोड़ा सा इसमें एक पीस नींबू डाल देना आपने, एक पीस, उससे ज़्यादा नहीं डालना। अब इसको मिला लेना, कोई मसाला नहीं यूज़ करना हमने, दालचीनी कस्तूरी मेथी बिल्कुल भी नहीं भूनना, वो फ्लेवर के लिए होता है, उसको ज़रूर यूज़ करना आपने। बस आपने बटर डालना है, क्रीम डालना है, इसको आपने जब तक मिलाना जब तक आपका बटर मेल्ट ना हो जाए, क्योंकि मक्खन वाला है तो आपने जब डिश निकालना है तो इसमें क्रीम और बटर ज़रूर डालना है। बस आपका जो मक्खन वाला है, चिकन मक्खन वाला, ये रेडी हो चुका है।
इससे अच्छा वीडियो मैं नहीं बना सकता और कोशिश करूँगा कि मैं आप लोगों को और भी बेहतरीन बेहतरीन रेसिपी भी सिखा सकूँ। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। अगर आप बटर चिक सॉरी चिकन मक्खन वाला वो बोन था और अगर आप चिकन बोनलेस बनाने वाले हो तो जैसे Butter Chicken का हमारा चिकन होता है ना अनुचवा, इसका Butter Chicken का और उसका कॉन्सेप्ट एक ही है, बस इसको मक्खन में थोड़ा सा इसमें हम लोग कन्वर्ट करते हैं और इसकी गार्निश में बटर यूज़ होता है बस। आप कंफ्यूज ना ना कि Butter Chicken अलग चीज़ है और मक्खन वाला अलग चीज़ है, बिल्कुल भी अलग चीज़ नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा मसाले का डिफरेंस है और थोड़ा सा कॉन्सेप्ट का डिफरेंस है, उसके अलावा दोनों का टेस्ट लगभग सेम ही होता है, Butter Chicken का और मक्खन वाले का। अब हम लोग बनाएंगे पनीर मक्खन वाला। पनीर मक्खन वाले के लिए मैंने बटर डाला फ्राई पैन में, उसके बाद डाला मैंने पनीर, उसको थोड़ा सा रोस्ट कर दिया। Butter Chicken में प्याज नहीं जाता है, लहसुन नहीं जाता है, ठीक है। मैं जो बनाता हूँ, मेरा मक्खन वाले में जाता है, उसमें नहीं जाता, तो वो थोड़ा सा डिफरेंस होता है उसमें और करना भी पड़ता है। लेकिन आप देखो जाओ तो नाम भी सेम में है, इंग्लिश में बोले तो बटर, हिंदी में बोले तो मक्खन, तो वो मक्खन वाला हो या बटर हो तो कॉन्सेप्ट सेम है, लेकिन हमको थोड़ा सा डिफरेंस करके देना पड़ता है, जिससे ही कस्टमर एक ही टेबल पे दोनों डिश मांग ले तो वो बोले अरे दोनों तो एक ही है, एक ही टेस्ट है, तो थोड़ा सा हमको डिफरेंस करना पड़ता है उसमें, बस फ़र्क इतना है, नाम का फ़र्क है और कुछ नहीं, क्योंकि मेनू में दोनों ही रखना पड़ता है। तो बटर को सॉरी पनीर <laughs> बटर को बोलो, पनीर को मक बटर में हमने फ्राई किया मक्खन में, उसके बाद हमने ग्रेवी डाल दिया, उसके बाद हमने ग्रेवी डालने के बाद थोड़ा सा उसको पकाना है आपने, और पकाने के बाद लास्ट में थोड़ा सा बटर, थोड़ा सा क्रीम डाल देना है, बस इसको पिकअप करा देना है। अब बताइए इस कैसी वीडियो लगी आपको, कमेंट करके सीरियसली बताना आपने कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और आपको ये समझ में आया या नहीं आया। ऊपर से वही अपना थोड़ा सा बटर और थोड़ा सा क्रीम जाएगा इसमें गार्निश में। अब आते हैं वेज की तरफ। ये वेज जो है हमारा बॉईल करा हुआ है, इंडियन फूड का पार्ट वन देखा होगा आपने, तो उसमें मैंने सिखाया था वेज का कटिंग कैसे करते हैं, उसको हम लोग रेडी कैसे करते हैं, तो उसमें कटिंग करना भी सिखा रखा मैंने और बॉईल करना भी सिखा रखा। आपने बटर डाल देना, फिर उसके बाद वेज डाल देना और उसको थोड़ा सा हल्का सा बटर में आपने फ्राई कर लेना है। और जो ग्रेवी हम लोग बनाए वो ग्रेवी को डाल देना है इसमें, और ये आपका वेज मक्खन वाला हो चुका है रेडी। देखो मैंने कितने इजी तरीके से आप लोगों को कितने अच्छे कॉन्सेप्ट में आप लोगों को सिखाया है। तो प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाना, और आप लोगों की सपोर्ट की थोड़ी ज़रूरत है क्योंकि मैं थोड़ी देर यूट्यूब से दूर था, वीडियो नहीं बना पा रहा था क्योंकि मैं रेस्टोरेंट में जॉब करता हूँ, काफ़ी तरह का पार्टीज़ बिज़ी रहते हैं तो नहीं हो पाता। जब फ्री होता है तो मैं कोशिश करता हूँ बनाऊँ।
तो व्यूज़ आने कम हो गए तो सपोर्ट करना उसके लिए भी थोड़ा सा लाइक शेयर जो भी आप कर सकते हो, सपोर्टिंग जिस तरीके से भी प्यार दिखा सकते हो। वो जो आप लाइक करते हो वो लाइक नहीं करते, आप मुझे प्यार करते हो। आप जो सब्सक्राइब करते हो ना वो लाइक नहीं करते।